Deep morning, welcome back after leave.
Thank you. <laughs>
उम्मीद करते हैं आपकी छुट्टी अच्छी रही होगी, क्योंकि हाँ, बाजार बहुत अच्छे मूड में है।
बिल्कुल, और अच्छे मूड में बाजार है तो फिर अच्छा ही लगता है उसको देख के।
शुक्रवार को अच्छा प्रदर्शन रहा।
एब्सोल्युटली।
क्या हुआ एग्जैक्टली, जरा बताइए।
हुआ कुछ ज़्यादा खास है नहीं नेहा। इनफैक्ट जो पावल साहब का बयान था जैक्सन होल में, जिसका सबको इंतज़ार था, उन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं कहा है जहां से बाजार की टेंशन दूर हो जाए या बाजार को किसी भी तरह का आश्वासन मिले कि रेट हाइक का साइकिल ख़त्म हो गया है या रेट कट्स आगे आने वाले हैं। अब तक जिस तरह का आक्रामक रुख हम फेड से देख रहे हैं वो बरकरार रहेगा। तो पावल साहब ने 3-4 बड़े बयान दिए हैं जो पहले भी वो कह चुके हैं, सबको मालूम है, बट एक बार फिर से उन्होंने कहा जब तक इन्फ्लेशन 2% की रेंज में नहीं आएगा तब तक फेड अपना आक्रामक रुख बरकरार रखेगा। आगे ज़रूरत पड़ी तो रेट्स और बढ़ाएंगे, डेटा पर निर्भर करता है, बट फिलहाल हालात ऐसे नहीं हैं कि हमें अपना आक्रामक रुख वापस लेना है। तो उन्होंने तो अपनी तरफ से क्लियरली कह दिया है कि अगर आगे हमें दिखाएगा कि ज़रूरत है तो हम रेट्स बढ़ाने वाले हैं। उन्होंने कहा कि इस आक्रामक रुख का यूएस इकोनॉमी पर भी असर आ सकता है, बट फिलहाल यूएस की जो इकोनॉमिक स्थिति है वो मजबूत है, कोई ऐसे डर के संकेत नहीं आ रहे हैं। कंज्यूमर स्पेंडिंग मजबूत है और हाउसिंग सेक्टर में भी अब फिर से रिकवरी के आसार आ रहे हैं। तो यहाँ से कोई भी आश्वासन नहीं आया है बाजार को कि आपके लिए रेट कट्स होने वाले हैं या रेट साइकिल जो हाइक का साइकिल है वो ख़त्म होने वाला है। इनफैक्ट बयान के बाद का अगर आप इम्पैक्ट देखें तो फिलहाल 20% जानकार मान रहे हैं कि सितंबर की ही पॉलिसी में आपको रेट हाइक आते हुए दिख सकता है। हालांकि ज़्यादातर संभावना ये है कि नवंबर या दिसंबर की पॉलिसी में 1/4% का रेट हाइक होगा। करीब 50% लोग मान रहे हैं कि ये रेट हाइक नवंबर या दिसंबर की पॉलिसी में होने वाला है। उसके अलावा भी लोगों ने देखा है बॉन्ड मार्केट तो आपकी ज़्यादा रिएक्ट कर ही रही है, 4.4% तक पहुंच गई थी आपकी 10 साल की यील्ड, फिलहाल 4.25% के पास स्थिर है। 2 साल की यील्ड भी आप देख रहे हैं 5% के ऊपर, इनफैक्ट ऑलमोस्ट 5.1% पर आपको आती हुई दिख रही है। डॉलर इंडेक्स भी हमने देखा है करीब 12-13 हफ्ते की ऊंचाई पर आ चुका है, 104 के पार है। तो बाजार के लिहाज से तो कोई भी ऐसा बड़ा आश्वासन वाला स्टेटमेंट नहीं आया फेड चेयरमैन की वजह से, बट फिर भी हमने देखा कि इस स्टेटमेंट के बाद अमेरिकी बाजारों में बढ़िया तेजी बनी। इनफैक्ट Dow पर हमने 250 अंकों का उछाल देखा, Nasdaq आपका 1% ऊपर गया है, VIX इनका नीचे आया है करीब 9%। तो बाजार ने इस स्टेटमेंट पर ज़्यादा रिएक्ट इसलिए नहीं किया क्योंकि ऑलरेडी एक तो इस स्टेटमेंट के पहले बाजार थोड़े हल्के हो चुके थे, थोड़ा करेक्शन आ चुका था। दूसरा, कोई भी इससे बड़ा नेगेटिव सरप्राइज नहीं आया है फेड चेयरमैन की तरफ से। जो कुछ फेड चेयरमैन ने कहा है रेट हाइक्स को लेकर, वो बाजार ने संभावना जता ली थी, अनुमान लगा लिया था कि ये कुछ ही आने वाला है। तो फेड चेयरमैन के बयान के बाद कुछ ज़्यादा और नेगेटिव रिएक्शन नहीं आया बाजार का, क्योंकि बाजार में कहीं ना कहीं डर था कि कुछ और बड़ा ही नेगेटिव चीज़ फेड चेयरमैन नहीं बोल दें, मंदी को लेकर, इकोनॉमी को लेकर, आगे के साइकिल को लेकर। तो और कुछ ऐसी बड़ी नेगेटिव चीज़ नहीं आई, उसी से बाजार ने राहत ली। IT sector में हमने अच्छी तेज़ी देखी, Nasdaq आपका 1% था, कंज्यूमर शेयर्स में अच्छी खरीदारी आई, एनर्जी शेयर्स में भी आपको बढ़िया एक्शन बनते हुए दिखा।
इनफैक्ट अगर आप देखेंगे तो वीकली बेसिस पर भी थोड़ा मूड माहौल सुधरा, क्योंकि S&P 500 और Nasdaq दोनों पर लगातार 3 साप्ताहिक गिरावट के ट्रेंड पर हमने ब्रेक लगती हुई देखी। हालांकि Dow पर हमने लगातार दूसरी साप्ताहिक गिरावट देखी है। हफ्ते के लिए Dow करीब नेगेटिव 0.4% नीचे था, S&P 500 हल्का ऊपर था और Nasdaq पर एक अच्छा रीबाउंड आया निचले स्तरों से, करीब 1% की तेजी ऑन अ वीकली बेसिस आपको Nasdaq पर आती हुई दिखी। तो थोड़ा मूड सुधरा है फेड चेयरमैन का बयान के बाद। हालांकि बयान में ऐसा कुछ भी नहीं था जहां से आपको आश्वासन आते हुए दिखे। कच्चे तेल में लगातार दूसरी साप्ताहिक गिरावट हमने देखी है, थोड़ा डॉलर इंडेक्स ऊपर गया है, उससे प्रेशर आते हुए दिखा है। वीकली आधार पर करीब 2% की कमजोरी रही है। इस हफ्ते एक हरिकेन आने वाला है यूएस में, तो शायद उसका कुछ इंपैक्ट आ सकता है प्राइसेस पर। सोने और चांदी में हमने पिछले हफ्ते रिबाउंड देखा है, 1.25% सोना ऊपर था, चांदी में तो खैर बड़ा रिबाउंड आया, 6.5% की तेजी बनी है। बेस मेटल्स में दायरे का कारोबार रहा है, एग्री कमोडिटीज मिली जुली रही है, तो देखते हैं वहां पर कैसा कुछ एक्शन रहेगा। इस हफ्ते की बात करें तो मंथ एंड है तो उतना ज़्यादा डेटा नहीं आएगा, पर मंथ की शुरुआत भी हो रही है तो थोड़ा कुछ अहम डेटा आ सकता है। खैर UK के बाजार में आज छुट्टी है। यूएस का अगस्त का जॉब्स डेटा आएगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। फेड पॉलिसीज पहले एक बड़ा डेटा ये रहेगा। यूएस और ईयू की कंज्यूमर स्पेंडिंग और कॉन्फिडेंस का डेटा आएगा और साथ ही यूरोप की महंगाई के आंकड़े आएंगे, तो कुछ डेटा पर डिपेंड रहेगा। बट हाँ, फेड चेयरमैन के बयान कुछ ज़्यादा खास नहीं थे, बट कुछ और बड़ा नेगेटिव नहीं आया, वहाँ से थोड़ी राहत बाजारों में दिख रही है।